हलो स्टुडिंस वेल्कम बेक तो माई यूटीब चैनल सो बच्चे इस वीडियो दे विच असी सेक्षिन दी और ई करन जा रहे हैं सो लास्ट वीडियो दे विच बच्चे सी 17 तक जोड़े कोश्य ना वो डिसकस कर ले सी सो अगर तुसी पिशली वीडियो हले तक नहीं देखी ता पिशली वीडियो देख लो वीडियो नू लाइक कर दो शेर कर दो से सस्क्राइब करना ना पूलना बच्चे कोश्य नमबर 18 है ड्राइब एन एक्स्प्रेशन फॉर इलास्टिक पोटेंशल अनरजी आदे घृ आई वायर ऑलसो फाइज दा एलास्टिक अनरजी देस्टी इन्सटिक थ इनसटी इन्सब्सक्राइब आदक वायर या फिर working in a stressed wire जो stressed wire दी विच बचे हो दी proper working जड़ी तुसी explain करनी है ठीक है तो बचे मेरे खोद दे ही notes है तुसी अपनी screenshot लेके रख सकते हैं या फिर note down कर सकते हैं ठीक है जी अथे तक work done है उन्हेंने नाल ही energy density पुछिया so energy density दा answer इननक लास्ट विच इननक तुसी solve करना है ठीक है जी so एह हो गया थोड़ा first question second question देखो second question बचे numerical a steel rod has a radius of 10 mm and initial length एदा मतलब थो नू केड़ी चीज गिवन है पहला radius गिवन है then length गिवन है force गिवन है so next देखो calculate करना stress, elongitude न ते strain so देखो है नू किदा solve कर देया so देखो बचे stress के देखोल हूंदा सब पहला एक rod नू इस तरीके नापा की कार देता stretch कार देता so force outward लाग रिया stress के देखोल आएगा force over area so force असा नू 100 kN देता हुया kilo नू newton convert किता 10 raised to the power 3 so area के न आएगा pi r square क्योंकि यह था circumference देखांगे बचे इस पूरी wire था circumference के नाएगा pi r square so area के देखोल आगया pi r square area सा नू गिवाना r सा नू गिवाना 10 mm mm नू मिल्ली मीटर मीटर विच convert किता था 10 raised to power minus 3 so आगया थोड़ा radius next first न ने क्या stress find out करो so stress था formula किया force over area force दी value पूट कर देती थे area दी value पूट कर देती बचे मैं step by step कर ला portion जड़ा या solve कीता होया so तुसी इत्थे तक भी answer चाट के आ सा कदे हैं इत्थे तक भी यहा फिर one point दे विचे shift करना होए 3.18 ता इत्थे तक answer ठीक है जी सो तुसी तिन ना दे विचे कोई भी answer data लिखके आ सकते हैं second असी elongation पता करनी बचे elongation हुँदिया y is equals to stress divided by delta l over l यहां फिर direct लिख सकते हैं delta is equals to l into stress divided by y y मतलब young's modelers सो बचे सारिया value सानू पताया length 1 meter रहा सो असी put करती 1 meter stress असी हुने find out करके हटिया jd मर्जी बचे value इक put कर लो like में आवाली put कितिया value so put किती y आनू बचे given हा सारी equation नो तुसी solve कर लो जड़ा final answer आजेगा so solve करके देख्या बचे साथ answer आगया 1.5 15.92 into 10 raise to power minus 4 meter अगर बचे यह दा भी point shift करूंगे 1.59 into 10 raise to power minus 3 meter आजेगा सुथवा डिमर्जी यह चाहे 1 point चे लिखलो चाहे 15 point चे लिखलो ठीक है next है strain strain हुनदा delta L over L delta L दी बचे बचे असी हुने find out करके हटिया L किन ना है 1 so इनू solve किता meter ना meter कटे आजाएगा so unit less होजेगा so strain दे कोई भी units नहीं आणगे यह थवाटा next question सी so इस वीडियो दा हुन बचे last question है draw stress versus strain graph of a metallic wire when it is subjected to a gradually increased stressed form explain different regions of graph so graph तो कले कले portion नू draw भी कर दे जाना नालदी नाल एक्स्प्लेइन भी कर दे जाना so बचे question है how stress versus strain varies with stress when a wire is stretched so same ही stress जदो किता गया same ही answer आएगा stress strain curve the definition दे दे निया बाद भी चसी लिखना या proper graph बणा के कि केड़ा proportional limit आया केड़ा elastic limit आ so एदे उत्ते बचे videos जड़ी आया already बनिया हुए आया so description दे अंदर मैं था नो link provide कर दूँगी एथे जड़ी या सिरफ और सिरफ मैं था नो PDF प्रवाइड कर रही है अगर एदी explanation चाहिए था बचे जड़ी तोसी explanation आ description दे विच विडियो से link given होँगे तुसी उत्ते जाके proper जड़ा lecturer उस सुन सकते है so video नो like कर दियो अपनी सारे friends तक share कर दियो और subscribe करना ना पूलियो thank you so much कर दो अबना जो से हाँ